हेलो स्टूडेंट्स, I hope आप लोगों ने अब तक की जो वीडियो देखी होंगी उसमें आपको समझ में आया होगा और आप मेरी गाइडेंस को फॉलो ज़रूर कर रहे होंगे। आप लोग सारी वीडियोस को एक दिन में ना देखें, ऐसा करेंगे तो आपको जो नॉलेज है वो जितनी जल्दी मिलेगी उतनी जल्दी आपके माइंड से निकल भी जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो नॉलेज है ज़्यादा टाइम तक आपके माइंड में बनी रहे तो उसके लिए आपको थोड़ा टाइम दे दे के इस चीज़ को सीखना होगा और प्रैक्टिस ज़्यादा करनी होगी, ठीक है। तो यही हमारा मेन पर्पज़ रहेगा कि हम इस कोर्स के अंदर जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस करके अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करें, यही हमारा यहाँ पे गोल होगा। तो अब तक हमारे जो हैं तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन देखा है पाइथन का, और दूसरे चैप्टर में हमने वेरिएबल एंड डेटा टाइप्स पढ़े थे, और तीसरे चैप्टर में हमने स्ट्रिंग को देखा था। अभी जो हमारा फोर्थ चैप्टर है उसमें हम क्या देखने वाले हैं, उसमें हमारा रहेगा, उसमें हमारा ये रहेगा कि उस चैप्टर का नाम है ऑपरेटर, ठीक है। तो ऑपरेटर इस चैप्टर का नाम है और इसमें हम सारे जो ऑपरेटर पाइथन के अंदर यूज़ किए जाते हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। तो ऑपरेटर होते क्या हैं, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए उसकी डेफिनेशन क्या है। तो डेफिनेशन हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो डेफिनेशन है कि operators are used to perform operations. Operation को परफॉर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, इसका यूज़ करते हैं। और ऑपरेशन किस पर परफॉर्म किए जाएंगे, वेरिएबल्स पर, ठीक है। तो ऑपरेशन को हमें वेरिएबल्स पर परफॉर्म करना है या उनकी वैल्यूज़ पर परफॉर्म करना है, ठीक है। तो ये तो होगी डेफिनेशन कि ऑपरेटर क्या होते हैं जो हम यूज़ करते हैं ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए वेरिएबल और वैल्यूज़ पर, ठीक है। इसके बाद जो हमारा होता है कि ऑपरेटर कितने टाइप के होते हैं, वो सबसे ज़्यादा मेन है हमारे जो पाइथन प्रोग्रामिंग के अंदर होते हैं। टाइप्स ऑफ ऑपरेटर हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो टाइप्स ऑफ ऑपरेटर कितने होते हैं, तो इसमें सबसे पहले हमारा आएगा अर्थमेटिक ऑपरेटर, ठीक है। सबसे पहले हम अर्थमेटिक ऑपरेटर पढ़ेंगे। इसके बाद सेकंड नंबर पे आता है असाइनमेंट ऑपरेटर। असाइनमेंट ऑपरेटर के बाद है हमारा थर्ड नंबर। थर्ड नंबर पे कंपैरिजन ऑपरेटर होता है। इसके बाद देन हमारा फोर्थ नंबर पे होता है लॉजिकल ऑपरेटर। इसके बाद फिफ्थ नंबर पर है हमारा आइडेंटिटी ऑपरेटर। इसको आप जैसे मैं टाइप कर रहा हूँ इसी तरीके से आप अपने नोट्स में बना लेंगे, ठीक है। ये आपके नोट्स के लिए ही मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। इसके बाद जो सिक्स नंबर है इसमें आपका आएगा मेंबरशिप ऑपरेटर।
और इसमें जो आपका सेवन नंबर रहेगा वो रहेगा आपका बिटवाइज ऑपरेटर। तो अब हम इन्हीं ऑपरेटर्स को क्या करेंगे, एक एक करके समझने वाले हैं। सबसे पहले हम अर्थमेटिक ऑपरेटर समझेंगे, उसके बाद असाइनमेंट, इसके बाद कंपैरिजन, फिर लॉजिकल, फिर आइडेंटिटी और इसके बाद मेंबरशिप और इसमें बिटवाइज। क्योंकि इनके अंदर कई ऑपरेटर देखने को मिलते हैं, जैसे अर्थमेटिक के अंदर भी कई सारे मिलेंगे, असाइनमेंट के अंदर भी कई सारे सिंबल आपको देखने को मिलेंगे। तो एक एक करके हम सारे चैप्टर में इसको समझ लेंगे, सारे ऑपरेटर जैसे ही हम समझ लेंगे ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो अब इसमें हम सबसे पहले क्या डिस्कस करेंगे, अर्थमेटिक ऑपरेटर के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे कि हमारा क्या-क्या इसमें आता है अर्थमेटिक ऑपरेटर के अंदर। अर्थमेटिक ऑपरेटर ज़्यादातर आप सभी लोग जानते ही होंगे कि जो हम प्लस माइनस यूज़ करते हैं वो सारे हमारे अर्थमेटिक ऑपरेटर होते हैं। तो हम इनको समझेंगे एग्जाम्पल की सहायता से। एग्जाम्पल से हमारा कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता चलेगा, हाँ इस ऑपरेटर को यूज़ करेंगे तो क्या इफेक्ट आएगा। ठीक है, तो ऑपरेटर जब हम यूज़ करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास वेरिएबल और उनकी वैल्यू होनी चाहिए। अभी हमने डेफिनेशन में देखा कि operators are used to perform operations on variable and values. ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास क्या होनी चाहिए, वेरिएबल एंड वैल्यूज़ होनी चाहिए। तो हम एक दो वेरिएबल बना लेते हैं जिस पे हम परफॉर्म करेंगे। जैसे मैंने एक्स इक्वल टू टेन बनाया और एक और बना देते हैं, हमने लिखा y is equal to nine. ठीक है, तो हम, हमने यहाँ पे y is equal to nine three ले लेते हैं। ठीक है, थ्री ठीक रहेगा। तो हमने ये दो वेरिएबल ले लिए। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इस पर एक एक करके हम ऑपरेटर यूज़ करते हैं। अब अगर हम इन दोनों को टोटल करना चाहें तो सबसे पहला अर्थमेटिक ऑपरेटर प्लस ऑपरेटर होता है। तो हम क्या करेंगे, प्रिंट एक्स प्लस वाई। तो जैसे ही हम प्रिंट एक्स प्लस वाई करते हैं और इसको हम जब सेव करेंगे, तो मैं डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ इसको, और ये हमारा डे फोर है, तो डे फोर की ये जो फाइल है हमने सेव कर दी। अब इसको जब हम रन करेंगे, रन करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है, एफ फाइव, आप सभी को पता होनी चाहिए। तो एफ फाइव जैसे ही हमने ये प्रेस किया तो यहाँ पर हमें क्या मिल गया, थर्टीन यहाँ पे मिल चुका है। तो यानी कि ये ऑपरेटर सही से वर्क कर रहा है। इसी के बाद अगर हम यहाँ पे देखें दूसरा ऑपरेटर, तो दूसरा ऑपरेटर माइनस ऑपरेटर होगा। ठीक है, तो ये माइनस ऑपरेटर क्या करेगा, माइनस करके दिखाएगा, तो यहाँ सेवन भी आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद अब हमारा जो तीसरा ऑपरेटर होगा मल्टीप्लाई के लिए होगा। एक्स मल्टीप्लाई स्टार से डिनोट करेंगे। आपके कीबोर्ड पर स्टार आपको शिफ्ट के साथ एट दबाने पे मिल जाएगा। ठीक है, या नंबर कीपैड की तरफ आप दबाएँगे तो वहाँ पे भी स्टार आपको दिख जाएगा। तो स्टार से मल्टीप्लाई डिनोट करते हैं तो दस में तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो तीस आ जाएगा। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट है डिवीज़न के लिए, तो अगर हम डिवीज़न करें तो स्लैश लगाएँगे और यहाँ पे हम जब एक्स स्लैश वाई करेंगे तो ये हमारा जो है डिवीज़न होके यहाँ पे दिखाएगा। तो ये डिवीज़न कंप्लीट डिवीज़न होता है। जैसे देख लो आपकी डेसिमल नंबर्स में भी आ रहा है पूरा, ठीक है। तो डेसिमल नंबर्स में आ रहा है। अगर आप यही डिवीजन केवल इतना चाहते हो कि ये डेसिमल पार्ट को हटा के दिखाए, ओनली ये जो जितना इंटीजर पार्ट है उसको ही दिखाए, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं फ्लोर डिवीजन, ठीक है। तो फ्लोर डिवीज़न को हम कैसे देखेंगे इसमें, तो फ्लोर डिवीज़न के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसी में डबल स्लैश लगाना पड़ेगा। तो डबल स्लैश किसके लिए होता है, फ्लोर डिवीजन के लिए, यानी कि जो जब हम तीन को दस से डिवाइड करेंगे तो जितना इंटीजर पार्ट है केवल वो ही दिखाई देगा, दशमलव वाला सारा पार्ट जो यहाँ से हटा दिया जाएगा, तो यानी केवल तीन आएगा यहाँ पर, ठीक है। जब हम पूरा डिवाइड कर रहे हैं तो इतना आ रहा है three point three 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 ऐसे करके आ रहा है। तो हमने ये जो डेसिमल पार्ट है ये हटा दिया, हमें केवल इंटीजर चाहिए था, तो हमने फ्लोर डिवीजन सिंबल का यूज़ किया। और ये आप लोगों के लिए नया होगा क्योंकि ये जो प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड ये तो आप सब मैथ में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये फ्लोर डिवीज़न का सिंबल ये आपको अभी पहला सिंबल जो है नया मिला होगा। तो फ्लोर डिवीज़न का मतलब है कि जब हम किसी नंबर से किसी न, दूसरे नंबर को डिवाइड करेंगे तो जो डिविडेंड हमें मिलेगा वो हमें कितना मिलेगा, केवल इंटीजर पार्ट रिटर्न होगा, ना कि फ्लोटिंग पार्ट रिटर्न होगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा, अगर हम ये देखना चाहते हैं कि रिमाइंडर कितना बच रहा है, ठीक है, तो ये भी आपके लिए नया ऑपरेटर है, इसको बोलते हैं मॉड्यूलस ऑपरेटर। अगर हम ये देखना चाहते हैं कि जब हम थ्री से टेन को डिवाइड करते हैं तो पूरा तो डिवाइड होगा नहीं, है ना, थ्री थ्री ज़ नाइन होता है, तो पूरा डिवाइड नहीं होगा तो रिमाइंडर भी बचेगा। तो अगर हमें वो रिमाइंडर पता करना है कि रिमाइंडर कितना बच रहा है, तो वो ये ऑपरेटर निकाल के देगा जो कि है मॉड्यूलस ऑपरेटर, ठीक है। तो ये नाम आप जो मैं बोल रहा हूँ इनको लिखते जाएंगे और इनके काम को लिखते जाएंगे, ठीक है, कि किससे क्या होगा। और जैसे ही हम इसको अब देखते हैं तो यहाँ पे वन बचने वाला है, ठीक है, क्योंकि जब हम थ्री से टेन को डिवाइड करते हैं तो नाइन तक डिवाइड हो जाता है, टेन मतलब वन बच जाता है, ठीक है। इसके बाद अब हम यहाँ पे देखेंगे एक और ऑपरेटर, अगर हमें पावर निकालनी है, जैसे अब मेरे पास दस है और दस की जो पावर निकालनी है मुझे, जैसे कि, तो पावर निकालने के लिए हम दो बार स्टार लगाते हैं, ठीक है। अगर हमें पावर निकालनी है, जो घात निकालते हैं हम मैथ में, वो अगर हमें प्रोग्राम के थ्रू निकालनी है तो दो बार स्टार लगाना है और जितनी भी घात निकालनी है उतने आप लिख दो। जैसे मुझे दस की पावर दो निकालनी है तो दस तो मेरा एक्स में स्टोर है, ठीक है, तो मैं दो बस लिखूंगा अलग से, तो जैसे ही दस की पावर दो लिखूंगा तो सौ अपने आप यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा। तो ये तो हमारी बात हो गई अर्थमेटिक ऑपरेटर की। तो आप अर्थमेटिक ऑपरेटर ये हेडिंग डाल लेंगे और ये प्रोग्राम आप पूरा एग्जाम्पल के तौर पे सेट कर लेंगे। इन लाइन पे मैंने जो भी चीज़ आपको बताई है बोल के, वो आप इनके सामने हिंट के तौर पे लिख सकते हैं और आपके ये नोट्स में आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे सेकंड बात करेंगे। सेकंड हमारा जो ऑपरेटर होगा वो होगा असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है। तो सेकंड हमारा होने वाला है असाइनमेंट ऑपरेटर।
तो यहाँ पे हम अब सेकंड ऑपरेटर की बात करने वाले हैं, तो उसके लिए भी हमें वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमने ये वैल्यू सेम रहने दी। अब हम असाइनमेंट ऑपरेटर में देखते हैं क्या होता है। असाइनमेंट ऑपरेटर एक हम ऑलरेडी पढ़ते हुए चल रहे हैं, आप लोगों ने अगर ध्यान दिया हो तो मैंने आपको वेरिएबल वाली वीडियो में ही बताया था। ये जो इक्वल ऑपरेटर होता है इसको असाइनमेंट ऑपरेटर भी बोलते हैं, ठीक है। तो एक ऑपरेटर तो असाइनमेंट ऑपरेटर में हम पढ़ते ही चल रहे हैं। अब अगर हम इस इक्वल को अर्थमेटिक ऑपरेटर्स के साथ अगर मिला के पढ़ने लग जाएं तो बहुत सारे असाइनमेंट ऑपरेटर बन जाएंगे। जैसे अगर हम इक्वल प्लस कर लें तो एक और ऑपरेटर बन जाएगा असाइनमेंट में, जिसे हम बोलेंगे एडिशन असाइनमेंट, ठीक है। अगर हम माइनस इक्वल कर दें तो सब्ट्रैक्शन असाइनमेंट। तो इस तरीके से कई सारे ऑपरेटर बनेंगे और उनको हमें थोड़ा ध्यान से समझना होगा कि उसमें पीछे लॉजिक क्या हो रहा है, ठीक है। तो जैसे कि अगर हम यहाँ पे करें तो ये वाला ऑपरेटर तो मुझे दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है, ये वाला ऑपरेटर तो हम वेरिएबल बनाते टाइम यूज़ करते हैं। अब हम इससे आगे के देखेंगे। तो अगर जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, अब मुझे क्या करना है, एक्स में ये जो एक्स की वैल्यू है जो दस है यहाँ पे, इसमें मुझे क्या करना है, तीन ऐड करना है। यानी मैं एक्स में वाई को ऐड करना चाह रहा हूँ और फिर मैं एक्स को अपडेट भी कर दूँ, ठीक है। तो इस काम को करने के लिए मैं सिंपल कैसे करूँगा, अगर मैं विदाउट असाइनमेंट ऑपरेटर करूँ तो मैं यही काम करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले एक्स में वाई को ऐड करना चाह रहा हूँ, फिर जो भी वैल्यू मुझे मिल रही है उसको मैं किस में स्टोर करना चाह रहा हूँ, एक्स में दोबारा स्टोर करना चाह रहा हूँ। तो इस काम को मैं कैसे करूँगा, एक्स में स्टोर करना है, एक्स इक्वल्स टू क्या स्टोर करना है, एक्स प्लस वाई, ऐसे ही तो करूँगा, इतना मुझे लिखना होगा। और अगर मैं अब आपको दिखाऊँ यहाँ पे एक्स को प्रिंट करके, तो एक्स जो है अब हमारा थर्टीन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चेंज हो गया, थर्टीन आ गया, ठीक। तो थर्टीन जब ये हमारा यहाँ पे आ चुका है, तो अब यही काम अगर मैं थोड़ा और शॉर्ट तरीके से करूँ तो उसके लिए ही हम असाइनमेंट ऑपरेटर यूज़ करेंगे। अब आप इसमें देख पा रहे हो मैंने एक्स यहाँ भी लिखा, एक्स मैंने यहाँ भी लिखा, तो ये दो दो बार एक्स क्यों लिखना, ठीक है। तो दो दो बार एक्स हम नहीं लिखेंगे, हम क्या करेंगे, एक बार का एक्स हटा देंगे। अब ये दोनों ऑपरेटर एक पास आ गए, तो अब इसमें हमें क्या करना है, हमें बस प्लस वाले को आगे कर लेना है और इक्वल वाले को पीछे कर लेना है, बस। तो इस लाइन का भी सेम वही मतलब है जो अभी मैं आपको दिखा रहा था। तो इस लाइन का मैं मतलब लिख देता हूँ। इस लाइन का मतलब क्या है, इस लाइन का मतलब है जो इतना अभी मैंने लिखा हुआ है कि इसका मतलब है x equal to x plus y, ये मतलब है इसका, जो मैंने अभी आपको पहले भी दिखाया। तो अब भी मैं अगर आउटपुट देखूंगा तो तेरह ही आने वाला है, कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो अब आपको यही काम करने के लिए असाइनमेंट ऑपरेटर्स यूज़ करने हैं। अब जैसे कि मैं अगर यहाँ पे कोई और वैल्यू लूँ, अब अब एक्स की वैल्यू मेरे पास कितनी है यहाँ तक, यहाँ तक अब हम एक्स की वैल्यू लिख लेते हैं ताकि हमें समझ में आता रहे। यहाँ तक हमारी एक्स की वैल्यू अब थर्टीन है, तो अब हमारी एक्स की वैल्यू टेन नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखने के लिए मैंने यहाँ पे दोबारा लिख दिया है कमेंट में कि हमें ध्यान रहे कि हाँ अब हमारे एक्स की वैल्यू तेरह हो चुकी है। तो अब मैं क्या करना चाहता हूँ, अब इस तेरह में से मैं तीन घटाना चाहता हूँ, तो अब मैं डायरेक्ट ये असाइनमेंट वाला ही स्टेटमेंट लिखूंगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, x minus equals to y, ठीक है। तो इस लाइन का मतलब क्या है, x equal to x minus y. तो x minus Y क्या होगा, x की वैल्यू है हमारे पास तेरह और y की वैल्यू है तीन, तो x minus Y किया तो तेरह में से तीन गए दस बचे, और दस हमने किस में स्टोर कर दिया, वापस से जाके x में स्टोर कर दिया। तो अब अगर हम इसमें अब प्रिंट करके देखें x को तो क्या आने वाला है, तो अब अगर हम प्रिंट करेंगे तो यहाँ पहली लाइन पे तो तेरह ही रहेगा, यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा। हमने बाद में ये काम कर दिया तो इसकी वजह से x की वैल्यू क्या हो जाएगी, दस हो जाएगी। तो इसे भी आप देख सकते हो, पहली वाली के लिए तेरह आ रहा था और दूसरी वाली के लिए दस आ रहा था, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। इसी तरीके से हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। जैसे अब यहाँ पे मेरी x की वैल्यू क्या है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ x की वैल्यू यहाँ पे आ गई है दस। तो अब अगर मैं मल्टीप्लाई के साथ भी करना चाहूँ तो सेम मल्टीप्लाई के साथ कर सकता हूँ, x multiply equal y। तो इस लाइन से क्या होगा कि x में क्या स्टोर हो रहा है, x into Y. तो x into Y store हो रहा है, तो x यहाँ पे दस है और y यहाँ पे तीन है, तो यानी कि x की वैल्यू अब तीस प्रिंट होगी। तो मैं जब यहाँ पे x की वैल्यू प्रिंट करूँगा तो यहाँ पे क्या आने वाला है, थर्टी यहाँ पे आपको दिखाई देगा, तीसरी लाइन में थर्टी आ चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से असाइनमेंट ऑपरेटर वर्क करते हैं। अब यहाँ पर हमारी जो x की वैल्यू हो चुकी है वो है यहाँ पे तीस, ठीक है। तो इतना प्रोग्राम हो गया। यहाँ पर हमने तीन असाइनमेंट ऑपरेटर देख लिए, प्लस इक्वल, माइनस इक्वल और मल्टीप्लाई इक्वल, ठीक है। तो ये आप नोट कर लेंगे एक एग्जाम्पल में। अब ये एग्जाम्पल थोड़ा बड़ा होगा तो मैं इस वजह से इसको हटा रहा हूँ और दोबारा से अब हम आगे की चीज़ स्टार्ट करते हैं। तो इसमें अब हम आगे का ऑपरेटर देखते हैं। आगे इसी तरीके से हम डिवाइड इक्वल कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने यहाँ पे कर दिया एक्स डिवाइड और इक्वल वाई कर दिया, तो इसका मतलब क्या हो गया, x equal to x divide y y, ठीक है। तो यानी x को जब हम y से डिवाइड करेंगे तो जो भी वैल्यू आएगी वो दोबारा x में जाके स्टोर हो जाएगी। तो यहाँ पे 3.33 करके वैल्यू आने वाली है। तो अगर हम प्रिंट x करें तो हमें यही वैल्यू देखने को मिलेगी। आ गई 3.333, इस तरीके से ये वैल्यू आ चुकी है। अब अगर हम यहाँ पे इस लाइन को कमेंट, इस लाइन को हमने 3.33 कर दिया, तो अब अगर हम इस लाइन को कमेंट कर दें, अब मैं इसको कमेंट करता हुआ चलूँगा ताकि मेरी एक्स और वाई की वैल्यू वही रहे। आप इन लाइनों को बिना उसके लिखेंगे, ठीक है, बिना कमेंट के। मैं कमेंट इसलिए कर दे रहा हूँ क्योंकि मैं इन्हीं वैल्यू को यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। बार बार अब वैल्यू चेंज करेंगे तो उसमें फिर प्रॉब्लम आती जाएगी।
तो अब अगर मैं डबल इक्वल डबल स्लैश करके इक्वल करूँ तो डबल स्लैश करके इक्वल हम जानते हैं कि क्या होता है, केवल इंटीजर पार्ट रिटर्न होता है, तो यानी कि केवल थ्री आने वाला। ठीक है, तो यहाँ पे आपको थ्री भी दिख जाएगा। इसके बाद अब अगर हम ऐसे ही एक्सपोनेंशियल में करें तो एक्सपोनेंशियल में भी हम कर लेते हैं। पहले इसको मैं कमेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने इसको भी कमेंट करके रख लिया। कमेंट मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको एक ही एग्जाम्पल में सारी चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ। तो ये वाली चीज़ें अब इफेक्ट नहीं डालेंगी कुछ। अब वापस से एक्स की वैल्यू टेन हो चुकी है और वापस से वाई की वैल्यू थ्री है। अगर मैं इन लाइनों को विदाउट कमेंट रखूँगा तो यहाँ पे वैल्यू चेंज होती रहेंगी, फिर कैलकुलेशन करनी पड़ेगी हमें। ठीक है, तो अब अगर मैं यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई के साइन दो बार और इक्वल और वाई, तो मल्टीप्लाई का साइन जब हम दो बार लगाते हैं तो यानी इसका मतलब होता है पावर। तो अब मैं एक्स में क्या स्टोर कर रहा हूँ, एक्स की पावर वाई। तो एक्स क्या है, टेन है, और टेन की पावर कितनी कर रहा हूँ मैं, वाई कर रहा हूँ, यानी कि थ्री कर रहा हूँ। तो यानी टेन की पावर थ्री यानी कि थाउजेंड। तो अब अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँगा तो एक्स को, तो यहाँ पे क्या दिखने वाला है मुझे, थाउजेंड यहाँ पे मुझे दिखेगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे असाइनमेंट ऑपरेटर भी कंप्लीट हो चुके हैं। तो ये रहे आपके असाइनमेंट ऑपरेटर, छः सात ऑपरेटर इसमें देखने को मिले आपको। ठीक है, अब जो हमारा तीसरा ऑपरेटर है वो है हमारा कंपैरिजन ऑपरेटर। कंपैरिजन ऑपरेटर में आपको कोई भी वैल्यू नहीं मिलती है। ठीक है, कंपैरिजन ऑपरेटर मतलब दो वैल्यूज़ का कंपैरिजन करेगा। दो वैल्यूज़ का कंपैरिजन करने पे हमें जो हमेशा आउटपुट मिलेगा वो या तो ट्रू होगा और या तो फॉल्स होगा। तो अभी अब मैंने आपको लास्ट वीडियो में बोला था कि मैं आपको बुलियन डेटा टाइप भी बताऊंगा। तो ये जो ट्रू और फॉल्स होते हैं यही आपके बुलियन डेटा टाइप होते हैं। बुलियन के अंदर दो ही वैल्यू आती हैं, ट्रू और फॉल्स। ठीक है, तो और वो ट्रू और फॉल्स हम बनाते नहीं हैं, इस वजह से मैंने उसको बना के नहीं दिखाया था। वो हमें कब मिलते हैं, जब हम कंपैरिजन ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं। जब हम कंपैरिजन ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं तो जो इसका आउटपुट हमें मिलता है वो एक बुलियन डेटा टाइप होता है, क्योंकि उसका जो आउटपुट है हमें ट्रू और फॉल्स में ही मिलेगा। तो अब यहाँ पर हमारा जो पहला ऑपरेटर है कंपैरिजन के अंदर वो है हमारा इक्वल ऑपरेटर। तो मैंने आपको बताया था कि ये वाला जो सिंबल है ये इक्वल नहीं होता है प्रोग्रामिंग के अंदर, इसको हम बोलते हैं असाइनमेंट। अगर हमें इक्वल लगाना है तो हम यहाँ पे लगाएंगे डबल इक्वल, और डबल इक्वल जब हम लगाएंगे और जिससे हम कंपैरिजन कर रहे हैं इसका उसको लिखेंगे। तो यहाँ पे इस लाइन का कहने का मतलब है क्या एक्स वाई के इक्वल है, तो एक्स वाई के इक्वल है, अगर होगा तो ट्रू आंसर मिलेगा, अगर नहीं होगा तो फॉल्स आंसर मिलेगा। तो इसको हम क्या करते हैं, प्रिंट के अंदर डाल के चेक कर लेते हैं, क्योंकि जब हमें देखना है तो वो प्रिंट कराना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जैसे ही प्रिंट करेंगे तो एक्स वाई के इक्वल नहीं है, तो हमें ये क्या मिल गया यहाँ पे, फॉल्स मिल गया। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं। अब अगर मैं इसका टाइप दिखाऊं कि ये सच में बूलियन ही है तो इसको टाइप के अंदर भी कर दो। तो टाइप के अंदर जैसे ही करेंगे तो इसका डेटा टाइप प्रिंट होगा। तो डेटा टाइप प्रिंट होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो बूल डेटा टाइप आ चुका है। ठीक है, तो बूल डेटा टाइप यही होते हैं। इसके बाद अब अगर हम यहाँ पे देखें आगे हमारे कौन-कौन से ऑपरेटर हैं, तो आगे इक्वल के बाद हमारा ऑपरेटर होता है not equal. अगर मैं not equal comparison करना चाहता हूँ तो यहाँ पे not equal लगाया, तो not equal के लिए एक्सक्लेमेशन और इक्वल का साइन होता है। तो ये जैसे ही मैंने यहाँ पे लगाया तो अब ये लाइन बोल रही है कि एक्स वाई के बराबर नहीं है, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो हम देखेंगे एक्स की वैल्यू वाई के बराबर सच में ही नहीं है, तो यानी कि ये ट्रू है। तो यहाँ पे हमें क्या दिखने वाला है, यहाँ पे दूसरी लाइन में ट्रू दिखेगा। पहली लाइन के लिए तो फॉल्स है और दूसरी लाइन के लिए ट्रू है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें आगे, तो आगे हमारे कौन से ऑपरेटर होगा, आगे होगा ग्रेटर देन। तो अगर हम चेक करना चाहें क्या x जो है y से बड़ा है, तो x के लिए हम ग्रेटर देन सिंबल लगाएंगे, तो x is greater than y। तो अब इस लाइन का मतलब है कि क्या x y से बड़ा है, तो हम देखेंगे x सच में ही y से बड़ा है, तो इसका जो आंसर आने वाला है वो ट्रू आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे ट्रू आ गया। ओके, इसके बाद जो हमारे यहाँ पे नेक्स्ट होगा वो इसका ऑपोजिट लेस देन, तो x is less than y अगर हम चेक करें तो यहाँ पे हमें फॉल्स मिलने वाला है, क्योंकि जब उसमें ट्रू आ गया तो इसमें फॉल्स ही आएगा। ओके, इसके बाद अभी हम यहाँ पे देखेंगे greater than equal to, print करेंगे यहाँ पे greater than and equal to, क्या x जो है, अब यहाँ पे हम एक साथ दो कंडीशन चेक कर ले रहे हैं, एक तो हम ग्रेटर देन भी चेक कर ले रहे हैं और एक हम इक्वल भी चेक कर ले रहे हैं। अगर इन दोनों में से ही कोई भी वैल्यू होगी तो वो ट्रू हो जाएगा, या तो x बड़ा होना चाहिए y से या x बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे दोनों ही कंडीशन गलत है, ना तो x बड़ा, x तो बड़ा है, एक कंडीशन सही है, x बड़ा है पर बराबर नहीं है। तो एक भी कंडीशन आपकी अगर सही हो जाती है इन दोनों में से, आप जो दो कंडीशन चेक कर रहे हो इन दोनों में से अगर एक भी सही हो जाती है तो आपको ट्रू ही मिलने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे यहाँ पे ट्रू आ चुका है। और सेम इसी तरीके से इसका उल्टा हम यूज़ करेंगे तो वो होगा हमारा print x is less than equal to y। तो जैसे हम इसको चेक करेंगे तो यहाँ पे भी दो कंडीशन चेक की जाएंगी। पहले तो चेक किया जाए क्या x equal है y के, अगर उसमें नहीं आ रहा कुछ तो फिर हम चेक करेंगे यहाँ पे x less than है y के। दोनों में से कोई भी एक चीज़ ट्रू हो जाती है तो हमें ट्रू मिलेगा, अगर दोनों ही गलत होती हैं तभी हमें फॉल्स मिलेगा। तो इस केस में दोनों ही गलत हैं, तो दोनों ही गलत हैं तो हमें एक फॉल्स मिल चुका है। तो ये सारे जो ऑपरेटर हैं, अभी मैंने जो इतने ऑपरेटर आपके सामने छः ऑपरेटर यूज़ किए हैं, ये सब आपके कंपैरिजन ऑपरेटर हैं। और कंपैरिजन हमारा जो है तीसरा ऑपरेटर था।
तो इसको आप ऐसे ही सेम टू सेम उतार के नोट कर लेंगे और इनके सामने जो भी हिंट मैंने बताई हैं, थोड़ी बहुत आपको समझाई हैं, उन्हें आप अपनी लैंग्वेज में लिख लेंगे जैसे भी आपको लिखना हो। ठीक, अब इसके बाद हम देखेंगे next logical operator. Logical operator में हम देखेंगे यहाँ पे तो हमारा जो फोर्थ नंबर होगा वो होगा हमारा लॉजिकल ऑपरेटर। लॉजिकल ऑपरेटर में क्या होता है? लॉजिकल ऑपरेटर में हम दो कंपैरिजन ऑपरेटर्स का कंपैरिजन करते हैं, ठीक है। तो जो हमारे जो कंपैरिजन ऑपरेटर्स से हमारी कंडीशन बन रही थी, उन दो कंडीशंस को अगर हमें एक साथ ही चेक करना है तो उसके लिए हम लॉजिकल ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं। तो अब इसमें हमें थोड़ा एक दो चीज़ और समझनी पड़ेंगी। जैसे अगर हम इसमें सबसे पहला ऑपरेटर देखते हैं एंड, तो एंड जो ऑपरेटर होता है वो अगर दो कंडीशंस को कंपैरिजन करेगा, अगर दो कंडीशन का कंपैरिजन करेगा तो वो कब ट्रू देगा और कब फॉल्स देगा, इस चीज़ का हमें पता होना चाहिए। ये केवल एक ही कंडीशन में ट्रू देगा। It returns, यहाँ पे हम लिख लेते हैं, it returns true only when both conditions are true. जो हम दो कंडीशंस का कंपैरिजन कर रहे हैं, अगर वो दोनों ही ट्रू होंगी उसी केस में यहाँ पे ट्रू होगा, अदरवाइज ट्रू नहीं होने वाला। अगर हम एग्जाम्पल के लिए देखें तो यहाँ पे आप सपोज करें कि यहाँ पे एक कंडीशन वन है, ठीक है, हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो यहाँ पे कंडीशन वन है एक, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन टू है, ठीक है। तो कंडीशन वन और कंडीशन टू है यहाँ पे। तो अब अगर हम यहाँ पे रिजल्ट देखें तो रिजल्ट हमारा आएगा, अगर हम कंडीशन वन में देखते हैं, कंडीशन वन का तो आ रहा है ट्रू, ठीक है, और जो हमारा कंडीशन टू है उसका भी आ रहा है ट्रू। तो जब दोनों ही कंडीशन का अलग-अलग ट्रू आएगा तब हमारा जो फाइनल रिजल्ट होने वाला है वो हमारा ट्रू होने वाला है। इस लाइन का मतलब बता रहा हूँ मैं आपको, ये जो लाइन मैंने यहाँ पे लिख दी है ना, एक कंक्लूजन लाइन, इस लाइन का मतलब इस टेबल में है, ठीक है। तो टेबल को आप समझिए। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, जब हमारी कंडीशन वन ट्रू होगी और कंडीशन टू ट्रू होगी, अलग-अलग हम देख रहे हैं उनको, और हमने दोनों को कंबाइन कर दिया अब एक ही स्टेटमेंट में, तो हमारा जो फाइनल आउटपुट होगा वो क्या होगा, ट्रू होगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे देखें रिजल्ट टू, तो रिजल्ट टू में भी हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे तो ट्रू ही है और यहाँ हो गया है फॉल्स। तो इस केस में यहाँ पे क्या रिटर्न होगा, फाइनल में फॉल्स रिटर्न होगा। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे देखें रिजल्ट थ्री में, तो रिजल्ट थ्री में अगर मैंने ये वाला फॉल्स कर दिया आपके पहला वाला और यहाँ पे ट्रू कर दिया, तो यहाँ पे फाइनल मेरा क्या होगा, फॉल्स होगा।
अगर मैंने रिजल्ट फोर में लिखा तो यहाँ पे मैंने अगर दोनों ही फॉल्स कर लिए तो मेरा यहाँ पे फॉल्स रिटर्न होगा, ठीक है। तो ये चार पॉसिबिलिटीज़ होती हैं हमारी कि अगर हम दो कंडीशन लगाएँ तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। या तो कंडीशन वन ट्रू होगी तो ट्रू के साथ इसके साथ एक बार ट्रू हो सकता है या एक बार फॉल्स हो सकता है। ऐसी कंडीशन वन जब फॉल्स होगी तो उसके साथ भी एक बार ट्रू होगा, एक बार फॉल्स होगा। तो यही तो चार पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो जब ये चारों पॉसिबिलिटीज़ हैं तो यहाँ पे हमारा फाइनल रिजल्ट क्या रह रहा है, तो फाइनल रिजल्ट एक ही बार ट्रू हुआ है। और यही लाइन मैंने यहाँ पे कंक्लूजन में लिख दी थी कि it returns true only when both conditions are true. जब हमारी दोनों कंडीशंस अलग-अलग ट्रू होंगी तभी हमारा फाइनल आउटपुट ट्रू आने वाला है। एक भी फॉल्स हो गई, चाहे कंडीशन वन फॉल्स हो जाए चाहे कंडीशन टू फॉल्स हो जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर एक भी फॉल्स हो गई और आपने एंड ऑपरेटर का यूज़ किया है तो आपको जो आउटपुट मिलने वाला है वो फॉल्स ही मिलने वाला है, ठीक है। तो ये टेबल होती है, आप इस टेबल को चाहें तो नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये आपको एंड ऑपरेटर समझा दिया पूरा। अब इसको हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं, ठीक है। तो ये टेबल मैं हटा दे रहा हूँ। तो अब हम इसको प्रैक्टिकली देखेंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा हमारे पास x है, ठीक है, x variable है हमारे पास टेन है, ठीक है। तो अब हम इसको कंपैरिजन करते हैं। तो अब यहाँ पे हम दो कंडीशन का कंपैरिजन करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये दो कंडीशंस के लिए होता है। तो x अगर हमारा बड़ा है y से, ठीक है, एक कंडीशन तो ये हो गई। अब मैं दूसरी कंडीशन को जोड़ना चाहता हूँ तो एंड ऑपरेटर यूज़ करूँगा, ठीक है। तो एंड ऑपरेटर मैंने यूज़ कर लिया। अब हम चेक करेंगे कि x छोटा है y से, तो अब इसका आउटपुट हमें क्या मिलने वाला है, इस स्टेटमेंट का अब हमें आउटपुट क्या मिलेगा। तो पहले हम अलग-अलग सॉल्व करेंगे, हम ये वाली सॉल्व करेंगे पहले, जो हम अपनी रफली वर्क करेंगे वो यहाँ पे हम ऐसे करेंगे कि हम पहले पहली वाली कंडीशन को चेक करेंगे। तो यहाँ पर क्या है, x is greater than y है, तो हम इसको पहले चेक कर लेते हैं। x ten है, y three है, यानी कि ये ट्रू है। इसके बाद अब हमने ये वाली कंडीशन चेक की, x is less than y, तो x ten है, y three है, तो ये तो गलत हो गया। तो यानी कि एक कंडीशन तो ट्रू आ रही है और एक कंडीशन आ रही है फॉल्स। तो मैंने अभी आपको टेबल बना के दिखाई, एक भी कंडीशन अगर फॉल्स हो गई और हमने एंड ऑपरेटर लगाया हुआ है तो हमारा जो फाइनल आउटपुट होगा वो फॉल्स ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फॉल्स देखने को मिल रहा है, ठीक। इसी तरीके से अभी हम और भी चेक कर लेते हैं, सारी टाइप को हम बना के देखेंगे। तो यहाँ पे अब अगर हम क्या कर देते हैं, x is greater than y है, ठीक है, अच्छी बात है। इसके बाद x इक्वल्स टू टेन, ठीक है, तो अब हमारी जो पहली कंडीशन है वो तो मैंने सेम ही रखी जो कि पहले ट्रू आ रही थी। अब मैंने दूसरी कंडीशन बदल दी, यहाँ पे मैंने लिख दिया कि एक्स वाई के बराबर है, एक्स जो है टेन के बराबर है, तो एक्स सच में ही टेन के बराबर है, तो यानी कि अब ये भी ट्रू हो गया, तो दोनों ट्रू हो गए, तो दोनों ट्रू हो गए तो मुझे फाइनल आउटपुट क्या मिलेगा, ट्रू ही मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप देखोगे ट्रू मिल चुका है। ठीक है, तो ऐसे आपको पॉसिबिलिटीज़ देखनी है एंड ऑपरेटर के साथ। इन जो ऑपरेटर हैं, ये जो हमारे ऑपरेटर हैं लॉजिकल ऑपरेटर, इनका यूज़ कब होता है, एक से ज़्यादा कंडीशंस को एक ही स्टेटमेंट में कंपेयर करके फाइनल आउटपुट देने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे कि हम यहाँ पे कर रहे हैं। अब हम उसके अकॉर्डिंग देखेंगे कि हमने कौन सा लॉजिकल ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ किया है। एंड में ये नेचर होता है कि वो केवल तभी ट्रू रिटर्न करेगा जब दोनों कंडीशंस ट्रू होंगी, ओनली एक केस में वो ट्रू रिटर्न करता है। ठीक है, तो ये तो हो गया एंड का काम। तो एंड ऑपरेटर में इतना था, तो आप एंड ऑपरेटर डालेंगे, ये लाइन लिखेंगे, इसके बाद जो मैंने टेबल आपको समझाई थी वो टेबल आप नोट करेंगे और उसके बाद आप ये एग्जाम्पल पूरा लिख लेंगे। ठीक है, तो ये तो हो गया एंड का काम। अब हम इसको हटा देते हैं, अब हम दूसरा ऑपरेटर देखेंगे। तो दूसरा हमारा ऑपरेटर जो होगा वो है और ऑपरेटर। ठीक है, तो और ऑपरेटर हमारा क्या होता है कि ये इसका ऑपोजिट होता है, it returns false only when both conditions are false. इसका कहने का मतलब ये है कि ये एक ही कंडीशन में फॉल्स देगा। वहाँ पे हम बात कर रहे थे एक ही कंडीशन में ट्रू देता था, और ये क्या है, इसका नेचर एकदम अपोजिट है, ये एक ही कंडीशन में फॉल्स देता है जब दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी। ठीक है, तो इसकी भी टेबल हम समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम फिर से वही कंडीशन वन कंडीशन टू यहाँ पे लिख लेते हैं, कंडीशन वन, फिर यहाँ पे लिख देते हैं कंडीशन टू, और हमारा जो फाइनल आउटपुट है वो यहाँ पे ले लेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो हमारा पहला रिजल्ट की कंडीशन हम बनाते हैं वहाँ पे, तो कंडीशन वन में क्या हो रहा है, कंडीशन वन में अगर हमने ट्रू रखा और कंडीशन टू में भी ट्रू रखा, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या रिटर्न होगा, फाइनल आउटपुट वो होगा ट्रू। इसी के बाद अगर हम यहाँ पे सेकंड आउटपुट देखें तो सेकंड आउटपुट में हमने यहीं यहाँ तो ट्रू ही रहने दिया, इसके बाद हमने कंडीशन टू में कर लिया फॉल्स। तो इसमें क्या होता है और में क्या होता है कि अगर कोई भी एक कंडीशन ट्रू चल रही है तो आपका जो फाइनल आउटपुट है वो ट्रू ही आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रू ही आएगा। इसके बाद जो रिजल्ट थ्री है, रिजल्ट थ्री में हमने फिर यहाँ पे क्या पॉसिबिलिटीज़ हुई, अब फॉल्स की पॉसिबिलिटीज़ है, तो फॉल्स के बाद अब हम यहाँ पे ट्रू देखेंगे।
तो यहाँ पे भी एक कंडीशन ट्रू है तो फिर फाइनल आउटपुट आपको ट्रू ही मिलने वाला है। इसके बाद रिजल्ट फोर देख लेते हैं। रिजल्ट फोर में क्या होगा, यहाँ पे फॉल्स हम रखेंगे और यहाँ पे भी फॉल्स रखेंगे। तो जब दोनों ही फॉल्स हो जाएंगे तभी ये फॉल्स रिटर्न करेगा। तो ये इसकी पहचान है, क्योंकि यहाँ पे यूनिक काम हो रहा है। इन तीनों में तो सेम ट्रू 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 आ रहा है, तो ये कोई इसकी आइडेंटिटी नहीं है। इस ऑपरेटर की आइडेंटिटी लाइन क्या है, यही है कि जब दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तो इसका जो फाइनल आउटपुट है वो फॉल्स होगा। ठीक है, तो ये इसकी टेबल है, आप इसकी टेबल ऐसे ही बना लेंगे जैसे एंड ऑपरेटर में बनाई थी। और अब हम इसका एक एग्जाम्पल भी करके देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पे इसको हटा दिया, अब हम यहाँ पे प्रिंट करते हैं। हमने लिखा x is greater than y, ठीक है, पिछली ही कंडीशंस को मैं यहाँ पे चेक करके दिखा रहा हूँ, देखो कैसे काम करता है। X is less than y, ठीक है, तो यहाँ पे हमने दो कंडीशन लिखी और उनके बीच में लिख दिया और ऑपरेटर। तो x is greater than y ये तो ट्रू है, और x is less than y यहाँ पे हम देखेंगे x की वैल्यू टेन है और y की वैल्यू थ्री है, तो ये गलत है। तो यानी कि एक कंडीशन हमारी ट्रू है और एक कंडीशन हमारी फॉल्स है। तो यहाँ पे फाइनल आउटपुट क्या होगा, आप खुद सोचो, आप खुद बता सकते हो। तो यहाँ पे एफ फाइव जब हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आएगा ट्रू। क्यों आएगा? क्योंकि और ऑपरेटर में क्या होता है, अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो रही है तो फाइनल आउटपुट हमारा ट्रू ही आने वाला है, और ओनली एक ही कंडीशन में फॉल्स आएगा जब दोनों ही कंडीशन फॉल्स होंगी। तो इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे देखें एक और स्टेटमेंट, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे x is less than y और x is not equals to ten, ठीक है। तो अब इसको समझो, x is less than y, क्या x y से छोटा है? नहीं है, तो यानी ये हो गया फॉल्स। इसके बाद x दस के बराबर नहीं है, दस की तो बराबर है, तो यानी कि ये भी फॉल्स। दोनों ही फॉल्स आ गए, दोनों ही फॉल्स आ गए। तो मैं जब यहाँ पे एफ फाइव प्रेस करूँगा तो यहाँ पे मुझे फॉल्स दिखने वाला है, ठीक है। तो आप ऐसे ही खुद से भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक। तो ये आपका एग्जाम्पल हो गया, तो इसके भी हमारी दोनों चीज़ कंप्लीट हो गई। अब हमारा जो तीसरा ऑपरेटर होगा, तीसरा ऑपरेटर हमारा होगा नॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो नॉट ऑपरेटर में हम क्या देखते हैं, नॉट ऑपरेटर क्या करता है, नॉट ऑपरेटर क्या करता है, रिवर्स द रिजल्ट, ठीक है। यानी जो भी आपका आउटपुट आ रहा है उसका ऑपोजिट आपको देने वाला है। जैसे अगर आपका आउटपुट फाइनल आउटपुट ट्रू आ रहा है तो वो क्या कर देगा, उसको फॉल्स कर देगा। अगर आपका फाइनल आउटपुट फॉल्स आ रहा है तो वो आपको क्या रिटर्न कर देगा, ट्रू रिटर्न कर देगा। तो यानी कि ये रिवर्स कर देता है जो भी रिजल्ट आपको मिलने वाला है, तो उसमें ये रिवर्स कर देता है। तो कैसे रिवर्स कर देता है, तो वही चीज़ हम यहाँ पे देखते हैं। हमने यहाँ पे लिख दिया कि x is greater than y, तो अभी क्या है, ये ऑपरेटर हमारा क्या रिटर्न करेगा, इतने, इतनी जो मैंने अभी कंडीशन लिखी है इसमें क्या रिटर्न होगा कि हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है एक्स बड़ा है वाई से, तो यानी ट्रू रिटर्न होगा। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं पहले इसको ट्रू रिटर्न हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हमने देखा ट्रू आ गया। ठीक है, तो अब अगर हम यहाँ पे नॉट ऑपरेटर लगा दें, नॉट ऑपरेटर हमने लगाया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फॉल्स हो गया, हो गया ना उल्टा। तो यानी कि नॉट ऑपरेटर का काम क्या है, जो भी आपका आउटपुट है पहले से एक कंडीशन का, और अगर आपने उसके सामने नॉट लगा दिया तो वो उसका उल्टा दे देगा, यानी जो भी इसका आंसर आ रहा होगा उसका ऑपोजिट। मैंने दिखाया अभी इसका आंसर क्या आ रहा था, ट्रू आ रहा था, और जैसे ही मैंने इसके आगे नॉट लगा दिया तो वो अपने आप फॉल्स हो गया। ठीक है, तो नॉट ऑपरेटर में इतना ही है। तो ये आपके लॉजिकल ऑपरेटर भी यहाँ पे कंप्लीट हो गए, तीन लॉजिकल ऑपरेटर थे। इसके बाद अब हम देखते हैं आइडेंटिटी ऑपरेटर। तो यहाँ पे हमारा जो फिफ्थ नंबर पे है वो है हमारा आइडेंटिटी ऑपरेटर। तो आइडेंटिटी ऑपरेटर जब हमने यहाँ पे देखा तो आइडेंटिटी ऑपरेटर के लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, एक इसमें बहुत बढ़िया एग्जांपल हम देखेंगे जिससे आपको वेरिएबल का कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और आपको पता चलेगा आखिरकार वेरिएबल है क्या। ठीक है, अभी तो आपने एक डेफिनेशन पढ़ी थी कि बस variable is like a container. अभी आपको यहाँ पे दूसरी और डेफिनेशन मिलेगी जो कि वेरिएबल को और आपको क्लियर करेगी कॉन्सेप्ट क्या होता है वेरिएबल का, रियल कॉन्सेप्ट। तो जैसे अगर हमने एक लिस्ट बनाई, लिस्ट को मैं थोड़ा बहुत आपको आइडिया दे ही चुका हूँ कि स्क्वायर ब्रैकेट में बनती है। तो मैंने यहाँ पे एक लिस्ट बनाई और यहाँ पे मैंने लिख दिया वन कॉमा टू, ठीक है, छोटी ही लिस्ट बनाई है। इसी तरीके से मैंने वाई लिखा और वाई में भी मैंने सेम यही डेटा ऐड कर दिया वन कॉमा टू, ठीक है, वन कॉमा टू। तो ये जब मैंने यहाँ पे ऐड किया और एक मैंने तीसरा और वेरिएबल बनाया जेड, उसमें मैंने क्या किया, एक्स की वैल्यू असाइन कर दी, यानी जो मैंने एक्स बनाया था उसको मैंने जेड में असाइन कर दिया। तो इसका मतलब यहाँ पे हमने तीन वेरिएबल बना लिए हैं, एक्स एक वेरिएबल बना लिया है, वाई एक वेरिएबल बना लिया और जेड में एक वेरिएबल बना लिया, और तीनों की वैल्यू इनडायरेक्टली सेम ही है। ठीक है, इसकी वैल्यू भी वन टू है, इसकी वैल्यू भी वन टू है, और इसमें मैंने वन टू आपका जो है एक्स के थ्रू असाइन किया है। ठीक है, यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू दे के असाइन किया और यहाँ पे मैंने एक्स को ही असाइन कर दिया, तो जेड भी इनडायरेक्टली क्या हो गया, वन टू हो गया। तो अभी हमने इतना काम किया है और आपको ये लग रहे होंगे तीनों सेम होंगे क्योंकि तीनों में one two one two one two है, तीनों में वैल्यू सेम है, तो क्या तीनों सेम है? तो अब इस चीज़ को हम चेक करेंगे आइडेंटिटी ऑपरेटर से। तो आइडेंटिटी ऑपरेटर दो हैं, इज़ और इज़ नॉट. अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट एक्स इज जेड, ठीक है, तो इस लाइन का कहने का मतलब है क्या एक्स जेड के बराबर है, यानी एक्स जेड के बराबर है नहीं, मतलब एक्स जेड के जैसा है। इस लाइन का मतलब ये है एक्स जेड के जैसा है, तो या एक्स जेड है। ठीक है, तो इस लाइन का मतलब ये हो गया। तो एक्स जेड है, तो अब हम देखते हैं यहाँ पे ट्रू आने वाला है या फॉल्स आने वाला है। तो हमने यहाँ पे जैसे ही एफ फाइव प्रेस किया तो यहाँ ट्रू आ गया। चलो कोई बात नहीं, ये तो पॉसिबल ही था, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा कि जेड में जब हमने एक्स को ही असाइन किया है तो एक्स जेड ही है। ठीक है, सही बात है। इसके बाद अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अब हम यहाँ पे चेक करते हैं एक्स इज वाई. ठीक है, तो अब आप ध्यान से देखो, यहीं पे कॉन्सेप्ट है। एक्स इज वाई का मतलब क्या हो रहा है। अब आपको अगर कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप क्या करोगे, यहाँ पे देखोगे एक्स की वैल्यू भी वन टू है, वाई की वैल्यू भी वन टू है, तो और ये कह रहा है कि एक्स वाई है, तो यानी कि बात तो सही है, दोनों की वैल्यू सेम है, तो दोनों की वैल्यू सेम है तो यहाँ पे ये भी ट्रू देगा, बट ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो आप इसको पहले चेक करेंगे, तो यहाँ पे देखो फॉल्स आ चुका है। ठीक है, तो अब ये फॉल्स आया क्यों? अब यहाँ पे आपको एक वेरिएबल की न्यू डेफिनेशन मिलेगी कि जो वेरिएबल होता है, जब भी हम कोई नया वेरिएबल बनाते हैं तो उसको एक नया मेमोरी एड्रेस मिलता है। ठीक है, अब चाहे उसमें हम एकदम सेम टू सेम वैल्यू ही क्यों ना रख दें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमने उसे नाम तो अलग दिया है, नाम भी अलग दिया है, और जब नाम अलग दिया है उसे दोबारा से बनाया है तो उसको एक नया मेमोरी एड्रेस मिला है। तो अगर आप वेरिएबल की इस डेफिनेशन को देखते हैं कि variable is a memory address, तो आपको पता चलेगा कि एक्स अलग है और वाई अलग है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं डेफिनेशन भी लिख देता हूँ वेरिएबल की। तो यहाँ पे हमने लिखा variable is a memory address. ठीक है, तो हमने यहाँ पे एक और डेफिनेशन देखी। तो इस डेफिनेशन की अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये जो दोनों हैं वो अलग हैं, भले ही दोनों में मैंने सेम वैल्यू असाइन की, उससे कोई लेना देना नहीं है इसे, क्योंकि हम कंपैरिजन तो इनका कर रहे हैं ना, एक्स और वाई, जो हमने अलग-अलग मेमोरी एड्रेस को नाम दिए हैं, तो इनका मेमोरी एड्रेस हो गया अलग-अलग। तो जब अलग-अलग मेमोरी एड्रेस है तो सेम कैसे हो जाएंगे, तो सेम नहीं होंगे, इस वजह से हमारा यहाँ पे क्या आएगा, फॉल्स आंसर आ रहा है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। इसके बाद अगर हम इसका नेगेटिव वाला देखें तो नेगेटिव है is not, तो यानी वो इसका उल्टा काम करेगा। अगर मैंने लिख दिया एक्स is not Z, तो एक्स is not Z क्या हो जाएगा, जब ये एक्स is Z था तो ट्रू दे रहा था, तो एक्स is not जब हम जेड करेंगे तो इसका ऑपोजिट ही देगा, फॉल्स देगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमने इसका देख लिया। तो ये हमारे जो दो ऑपरेटर हैं, इज और is not, ये हमारे यहाँ आइडेंटिटी ऑपरेटर।
अब इसके बाद जो हमारे ऑपरेटर आएँगे वो है मेंबरशिप ऑपरेटर। तो मेंबरशिप ऑपरेटर यहाँ पे हम हेडिंग कर देते हैं, मेंबरशिप ऑपरेटर, और ये हमारे सिक्स नंबर के ऑपरेटर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम इसके ही थ्रू इसको समझ लेंगे, इसी एग्जांपल से। तो हमने यहाँ पे लिखा प्रिंट एक्स, यानी कि हमें मेंबरशिप देखना है, तो हमने लिखा वन इन एक्स, ठीक है। तो मेंबरशिप ऑपरेटर हम पहले भी देख चुके हैं, आपको अगर ध्यान हो तो मैंने लास्ट ही चैप्टर में पढ़ाया था स्ट्रिंग। तो जब मैंने आपको दिखाया था कि अगर हमें पता करना हो कि कोई स्ट्रिंग किसी टेक्स्ट में एग्जिस्ट करती है या नहीं, तो हम मेंबरशिप ऑपरेटर इन का यूज़ करके देख रहे थे। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया भी था कि आगे हम डिटेल में इसको देखेंगे। तो जो इन ऑपरेटर है ये क्या कह रहा है, इसका मतलब है कि क्या वन जो है एक्स में है, तो यहाँ पे है, बिल्कुल है, यहाँ पे दिख रहा है आपको वन, ठीक है। तो वन एक्स में है तो इसका जो आउटपुट हमें दिखेगा वो हमें ट्रू मिल जाएगा, ठीक है। इसी का ऑपोजिट होता है print one not in x, ठीक है। तो अगर हमने इसका ऑपोजिट लिखा तो जब ये वाली बात सही है तो ये वाली बात गलत ही होने वाली है, तो यहाँ पे जो हमें आउटपुट मिलेगा वो फॉल्स में रिटर्न होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये दोनों ऑपरेटर भी देख लिए, इन और नॉट इन ऑपरेटर। इनका काम यही होता है कि कोई भी जो स्ट्रिंग या नंबर है वो रिलेटिव वेरिएबल में एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो ये चेक करके बताना इनका काम होता है, ठीक है। तो ये हो गए दो मेंबरशिप ऑपरेटर। इसके बाद अब हमारा जो थोड़ा कैलकुलेशन वाले ऑपरेटर आ गए हैं वो है हमारे बिटवाइज ऑपरेटर, और इसमें आपको बाइनरी डिजिट्स की समझ होनी चाहिए, तो ये आपको अच्छे से समझ में आएँगे और इसकी हम कैलकुलेशन करके भी समझेंगे किसमें क्या चीज़ हो रही है, ठीक है। तो बिटवाइज ऑपरेटर में हमारा जो सबसे पहला ऑपरेटर है वो है हमारा एंड ऑपरेटर, ठीक है। तो एंड ऑपरेटर हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो एंड ऑपरेटर अब पहले सबसे पहले हम यहाँ पे वैल्यू बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा a is equal to ten और b is equal to seven. तो सबसे पहले तो हमें इन टेन और सेवन को बाइनरी डिजिट में कन्वर्ट करना आना चाहिए, ठीक है। तो बाइनरी डिजिट में जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे टेन को, तो टेन का जो बाइनरी डिजिट बनेगा वो होगा हमारा वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। तो ये हमारा इसका बाइनरी डिजिट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो बाइनरी डिजिट बन गया है वो है वन ज़ीरो वन ज़ीरो। और ये कैसे बना है, इसको बनाने के लिए हम यहाँ पे समझते हैं इसमें कैसे हम बाइनरी डिजिट बना रहे हैं, मैं आपको समझा देता हूँ।
ठीक है, तो जैसे कि हमारे पास यहाँ पे नंबर है, तो हमने लिया है यहाँ पे टेन। अब ये जो टेन नंबर है इसको हमें क्या करना है, डिवाइड करना है। तो हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे और डिवाइड करते हुए चलेंगे यहाँ पे, जो भी हमारा आउटपुट होगा। ठीक है, एलसीएम मेथड से हम इसको निकालेंगे। ठीक है, तो हम इसको डिवाइड करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हमने यहाँ पे लिख लिया जो भी नंबर है। अब इसको क्या करते हैं, हम टू से डिवाइड करते हैं। तो हमने यहाँ पे टू से डिवाइड किया, तो टू से डिवाइड किया तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू से जैसे ही हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आने वाला है, टू से जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो ये कितनी बार डिवाइड होगा, पाँच बार डिवाइड होगा। ठीक है, तो पाँच बार जब ये डिवाइड होगा तो यहाँ पर जो आने वाला है वो क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। और रिमाइंडर क्या बचा इसमें, रिमाइंडर बच गया जीरो। रिमाइंडर भी साथ के साथ यहाँ पे लिखते हुए चलेंगे। तो जब हमने दो से दस को डिवाइड किया तो यहाँ पर पाँच बार ये डिवाइड हो गया और रिमाइंडर बचा हमारा जीरो। ठीक, इसी के बाद जब हम इसको अब दोबारा डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमने लिख दिया दोबारा से दो। तो यहाँ पे जब हम पाँच को अब दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे क्या आने वाला है, ये दो बार डिवाइड होगा। ठीक है, पूरा पूरा दो बार डिवाइड होगा और इसमें जो हमारा आउटपुट बच रहा है वो एक बच रहा है, दो दूनी चार और एक बच गया। ठीक है, फिर से अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस दो को दो से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, अब क्या हमें यहाँ पे मिलेगा कि ये एक बार डिवाइड हुआ है। ठीक है, एक बार डिवाइड हुआ और पूरा डिवाइड हो गया और यहाँ पे हमें मिल गया जीरो। फिर से अब हम इस एक को भी डिवाइड करेंगे, जब तक यहाँ पे जीरो ना बन जाए इस लाइन में बीच वाली में, तब तक हम डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे वन आया, अब वन तो पूरा डिवाइड होता नहीं है, तो हम इसको कितनी बार डिवाइड करेंगे, जीरो टाइम्स डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर क्या बच जाएगा, वन बच जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि ये जो आपके यहाँ पे नंबर बने हैं ये वाले, ठीक है, रिमाइंडर से जो नंबर बने हैं ये आपका बाइनरी डिजिट बनाते हैं। ठीक है, तो इनको आप कैसे लिखोगे, नीचे से ऊपर की तरफ लिखोगे। ठीक है, नीचे से ऊपर की तरफ लिखोगे। तो यहाँ पे हमने लिखा वन ज़ीरो वन ज़ीरो। तो यही मैंने यहाँ पे आपको दिखाया कि ये जो आपका टेन है इसका बाइनरी फॉर्म में क्या होगा, वन ज़ीरो वन ज़ीरो बनेगा। सेम इसी तरीके से आप सेवन का अपनी तरफ से ही निकालेंगे, मैंने आपको आपको बता दिया है। तो सेवन का भी आप अपनी तरफ से निकालेंगे और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ zero zero one zero. Okay, तो ये हमने इसलिए लिख दिया ताकि हमें कैलकुलेशन करने में आसानी हो, क्योंकि कैलकुलेशन इन पे होगी ना कि इन पे। ठीक है, तो क्योंकि ये बिटवाइज ऑपरेटर है, बिटवाइज ऑपरेटर बिट्स पे काम करते हैं और बिट्स हमारी बाइनरी में होती हैं, तो हमें बाइनरी में इसको कन्वर्ट करना ही होगा।
तो अब हम इनके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा ऑपरेशन है सबसे पहला वो है एंड ऑपरेटर। और एंड ऑपरेटर जब हम इन्हें यहाँ पे लगाया, ये सिंबल होता है एंड का, ठीक है, शिफ्ट के साथ सेवन दबा के आप बना लेंगे। तो यहाँ पे हमने एंड ऑपरेटर जब यहाँ पे लगा दिया तो इसका आउटपुट क्या आने वाला है, अब इसको आपको समझना होगा, ठीक है। तो इसको भी मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ। तो हमारे पास यहाँ पे दो डिजिट हैं, ठीक है, दो डिजिट हैं हमारे पास। एक तो टेन का था, तो टेन का क्या था, वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है, तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो इसका था। हमने यहाँ पे लगा दिया एंड ऑपरेटर, तो एंड ऑपरेटर लग गया। फिर हमारा जो सेवन था उसका क्या है, सेवन का है zero zero one, zero zero one zero, तो ये हमारा सेवन का है और ऊपर वाला है हमारा टेन का। तो अब जो इसका फाइनल आउटपुट आएगा वो कैसे आएगा, ठीक है। तो फाइनल आउटपुट जो हम लिखेंगे यहाँ पे, एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, उसके नीचे लिखेंगे, ठीक है। तो हमने लाइन ड्रॉ कर ली। अब इसके नीचे हमें जो है फाइनल आउटपुट लिखना है। तो यहाँ पे फाइनल आउटपुट लिखते कैसे हैं ये आपको समझना होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पीछे से यहाँ पे काम करना चालू करेंगे। तो जीरो और जीरो, जब दोनों साइड पे जीरो होते हैं और बीच में एंड ऑपरेटर हमने यूज़ किया हुआ है, तो जो फाइनल आउटपुट होगा वो जीरो ही मिलेगा। इसकी टेबल मैं आपको पहले ही प्रोवाइड कर चुका हूँ, जो मैंने एंड ऑपरेटर और और ऑपरेटर पढ़ाए थे, आपको ध्यान हो कंपैरिजन ऑपरेटर में अभी इसी वीडियो में मैंने बताया था। तो वहाँ पे मैं ट्रू और फॉल्स यूज़ कर रहा था ना, ट्रू का मतलब वन होता है और फॉल्स का मतलब जीरो होता है, काम वैसे ही होगा। तो अगर हमारे दोनों कंडीशन में फॉल्स है, यानी कि दोनों कंडीशन में आपका जीरो है, तो फाइनल भी आपका जीरो ही आएगा, ठीक है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें, अब इसको दोनों कंडीशन में ट्रू है और बीच में हमने एंड ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, तो हमारा फाइनल भी ट्रू आएगा, यानी कि हमने यहाँ पे वन लिख दिया। ट्रू को वन से रिप्रेजेंट करते हैं और जीरो को फॉल्स के लिए, ठीक है। अब फिर से जीरो आ गए तो यहाँ पे हमने फिर जीरो लिख दिया, ठीक। तो यहाँ तक हमारा हो गया। इसके बाद अब हमने यहाँ पे लिखा वन और जीरो, एक ट्रू है एक फॉल्स है, तो कोई मतलब नहीं, हमारे लिए ये फॉल्स ही रहेगा, क्योंकि एंड ऑपरेटर केवल एक ही कंडीशन में ट्रू देता है जब दोनों ही ट्रू हो। तो यहाँ पे हमने एक कंडीशन देखी कि उसमें ट्रू आ रहा है और एक में देखा फॉल्स आ रहा है, तो फाइनल हमारा क्या होगा, फॉल्स ही रहने वाला है, ठीक है। तो जो इसका ये आउटपुट है वो आ गया ये जीरो जीरो वन जीरो, ठीक है। तो जीरो जीरो वन जीरो यहाँ पे आया। तो अब हमें इसे वापस से क्या करना होगा, एक डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करना होगा। उसके लिए हम क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई, जितने भी हमारे डिजिट्स आए हैं उनको हमें टू से मल्टीप्लाई करना है with increasing power of two. ठीक है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे देखना है, यहाँ पे इसकी पावर कितनी रहेगी, यहाँ पे जो हमारी इंडेक्स है वो ज़ीरो होती है, यहाँ पे इंडेक्स वन है, यहाँ पे इंडेक्स टू है और यहाँ पे इंडेक्स थ्री है। तो यहाँ पे टोटल थ्री इंडेक्स हैं और जहाँ पे केवल वन आ रहा है वहीं पे मल्टीप्लाई करो, क्योंकि मल्टीप्लाई करने का फ़ायदा वही है, क्योंकि जीरो में तो मल्टीप्लाई करोगे जीरो ही हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करनी है। अब यहाँ पे आपने पावर देख ली कि यहाँ पे पावर बनेगी वन, तो टू की पावर वन से मल्टीप्लाई करनी है। अगर हम यहाँ पे देखते तो यहाँ पे हम टू की पावर टू से मल्टीप्लाई करते, ठीक है। तो यहाँ पे हमें वन मिल गया है और वन हमें जहाँ पे मिला वहीं मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो हमें वन में क्या करनी है, टू की पावर वन से मल्टीप्लाई करनी है, तो हमारा जो आउटपुट आएगा वो टू आएगा, तो टू इसका डेसिमल कन्वर्जन होगा, ठीक है। तो जो हमें इस ऑपरेटर का आउटपुट मिलेगा उसके पीछे इतनी कैलकुलेशन होगी जो कि मैंने अभी आपको बताई है, ठीक है। तो इतनी कैलकुलेशन होगी, पहले आपको जो भी डेसिमल नंबर है उसे बाइनरी में कन्वर्ट करना है, फिर जो दो आपने नंबर लिए थे दोनों को कन्वर्ट करने के बाद आपको उसे टेबल के अकॉर्डिंग सॉल्व करना है, जो मैंने एंड ऑपरेटर और और ऑपरेटर की टेबल बताई थी। दोनों को सॉल्व करके जो आपको आंसर मिलेगा वो बाइनरी में होगा, तो आपको फिर से उसे डेसिमल में कन्वर्ट कर लेना है। डेसिमल कन्वर्ट करोगे तब आपको जाके आपका आंसर मिलेगा टू। तो यहाँ पे इतना लंबा प्रोसेस होता है, ये मैं आपको डीप में समझा रहा था। तो यहाँ पे जैसे ही आप काम करोगे आपको आउटपुट तो सेम मिल ही जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पर ये आपको जो है यहाँ पे एग्ज़ाम में एमसीक्यू वगैरह में देखने को मिल सकता है, तो वहाँ तो आपके पास कंप्यूटर नहीं होगा, तो वहाँ तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना पड़ेगा जैसे आप मैथ में सॉल्व करोगे। तो इस वजह से मैंने ये आपको पूरा प्रोसेस बताया, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पे और ऑपरेटर को देखते हैं तो अब हम बाकी के ऑपरेटर ऐसे ही देखेंगे। और ऑपरेटर में हम यहाँ पे करते हैं तो और ऑपरेटर का जो सिंबल होता है वो होता है इस तरीके से, और हमने यहाँ पे लिख दिया बी। तो यहाँ पे और वाली टेबल, बस इतना ही डिफरेंस आएगा। इसमें हम कौन सी टेबल यूज़ कर रहे थे, जो मैंने अभी एंड ऑपरेटर में आपको समझाई थी कंपैरिजन ऑपरेटर के अंदर, और इसमें हम कौन सी टेबल यूज़ करेंगे, और ऑपरेटर वाली, ठीक है। तो आप इसको खुद से ही ट्राई कर सकते हैं। तो हम जैसे एफ फाइव दबाए गए तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा फिफ्टीन, ठीक। इसके बाद अब अगर हम यहाँ पे देखें नेक्स्ट जो तीसरा ऑपरेटर है वो है हमारा एक्स और ऑपरेटर, ठीक है। तो एक्स और ऑपरेटर होता है ए, और इस पे सिंबल हमें लगाना है शिफ्ट के साथ सिक्स दबा के, ये वाला सिंबल होता है। तो हम इसको जब यहाँ पे लगाएंगे तो इसको बोलेंगे हम एक्स और ऑपरेटर। तो एक्स और ऑपरेटर की मैं टेबल आपको दिखा देता हूँ, एक्स और ऑपरेटर में क्या टेबल होगी, ठीक है। तो एक्स और में बस थोड़ा सा डिफरेंट होगा, जो और वाली टेबल है वही टेबल रहेगी, बट इसमें क्या होगा कि जो आपकी एक लाइन चेंज होगी वही मैं आपको बता देता हूँ, बाकी तीन लाइन सेम रहेंगी। तो एक लाइन चेंज कौन सी होंगी, जिसमें आपकी पहली कंडीशन ट्रू थी और दूसरी कंडीशन भी ट्रू थी। और वाली टेबल में आप चेंज करेंगे, ठीक है। और वाली टेबल सेम है, बस आपको ये लाइन चेंज कर लेनी है, एक लाइन उसमें से चेंज होगी, जो आपकी दोनों कंडीशन के ट्रू होने पे क्या आउटपुट रिटर्न कर रही थी, ट्रू रिटर्न कर रही थी। तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, बस यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी एक्स और वाली टेबल आपकी बन जाएगी। आप बस एक लाइन में चेंज कर लेंगे, आपकी एक्स और वाली टेबल बन जाएगी। तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे भी फॉल्स आ जाएगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है। और आप उसके अकॉर्डिंग ही पहले क्या करेंगे, ए को बाइनरी में कन्वर्ट कर लेंगे, बी को बाइनरी में, जो कि मैंने ऑलरेडी करा हुआ है। इसके बीच में आप ऑपरेटर लगा के उस टेबल के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पे आउटपुट दिख जाएगा और इसमें जो आउटपुट आएगा वो आपको आएगा तेरह। आप मैच कर लेंगे इसे, ठीक है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट ऑपरेटर है इसमें वो है हमारा नॉट ऑपरेटर, ठीक है। तो नॉट ऑपरेटर जब हम यहाँ पे देखेंगे तो नॉट यहाँ पे कुछ डिफरेंट होता है पिछले वाले नॉट से, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे नॉट ऑपरेटर लगाते हैं, जैसे मैंने नॉट ऑपरेटर का सिंबल बताऊँ तो यहाँ पे जो वन के पास एक बटन होता है टिल्ड बटन, वहाँ पे अगर हम प्रेस करेंगे शिफ्ट के साथ तब ये ऑपरेटर बनेगा और यहाँ पे हमें कोई भी वैल्यू ले लेनी है। तो इसका मतलब क्या होगा, ये क्या रिटर्न करेगा, जैसे मैंने ए के लिए यूज़ किया है तो ए के लिए यहाँ पे टेन है, सबसे पहले तो आप इसमें एक ऐड कर लेंगे, इलेवन हो जाएगा, इलेवन हो गया और बस माइनस का सिंबल लगा देंगे तो यही आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि माइनस इलेवन, ठीक है। तो इसमें यही काम होता है, यानी कि जो ऑपरेटर होता है उसमें एक ऐड कर देते हैं और माइनस का सिंबल लगा देते हैं, तो ये हमारा जो आउटपुट यहाँ पे मिल जाता है नॉट ऑपरेटर का। इसके बाद यहाँ पे अब इसमें दो नए ऑपरेटर और हैं, वो हैं हमारे जीरो फिल लेफ्ट और जीरो फिल राइट, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेफ्ट शिफ्ट ऑपरेटर देखते हैं पहले। तो हमने यहाँ पे लिखा कि ए और लेफ्ट शिफ्ट का जो सिंबल होता है दो बार लेस देन हमें लगाना और जितना शिफ्ट करना है वो प्लेस हमें बताना है। तो इस लाइन का मतलब है कि ए को दो प्लेस लेफ्ट में शिफ्ट कर दो, ए को दो प्लेस लेफ्ट में शिफ्ट कर दो। इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारी ए की वैल्यू है, बाइनरी वैल्यू क्या है ए की, बाइनरी वैल्यू अभी हमारे पास ये है वन जीरो वन जीरो। तो अब ये लेफ्ट में शिफ्ट कैसे होगा दो प्लेस, लेफ्ट में शिफ्ट जब ही तो होगा जब हम राइट में कुछ ऐड करेंगे। तो राइट साइड में हम अब कुछ ऐड करेंगे तो कुछ ऐड करने से हम ऐसी चीज़ ऐड करेंगे कि हमारी वैल्यू भी चेंज ना हो, ठीक है। तो हम जब अपनी तरफ से बाइनरी में कुछ भी ऐड करते हैं तो हम जीरो को ही ऐड करते हैं, ठीक है। तो जीरो को ऐड करते हैं ना कि वन को। तो हमें क्या करना, राइट साइड में हमने दो जीरो ऐड कर दिए तो ये अपने आप दो प्लेस लेफ्ट में हो गया, ठीक है। तो दो प्लेस लेफ्ट में हो गया तो ये इसका आउटपुट हो गया, ये वाला जो बाइनरी नंबर है ये इसका आउटपुट है। तो अब इसको आपको सॉल्व कर लेना है। तो यहाँ पे आपको पहले तो पावर गिननी है, यहाँ पे जीरो पावर है, यहाँ पे वन पावर है, यहाँ पे टू पावर है, यहाँ पे थ्री। तो यानी टू की पावर थ्री से मल्टीप्लाई होगी तो टू की पावर थ्री होती है एट, फिर आपको इसको ऐड करना है किसमें, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव। यहाँ पे टू की पावर फाइव में आपको ऐड कर देना है, तो यानी कि टू की पावर फाइव प्लस टू की पावर थ्री, तो टू की पावर फाइव हो गया थर्टी टू और टू की पावर थ्री हो गया एट, यानी कि जो इसका आंसर आएगा वो आएगा फोर्टी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आपको दिखेगा फोर्टी आंसर। ओके, इसके बाद ऐसे ही इसका ऑपोजिट होता है राइट शिफ्ट, और सेम यही कॉन्सेप्ट लगाना। अगर मैंने राइट शिफ्ट कर दिया और राइट शिफ्ट मैंने जैसे यहाँ पे किया तो अब राइट में शिफ्ट होगा। तो यहाँ पर राइट में शिफ्ट करेंगे कैसे, वन ज़ीरो वन ज़ीरो। तो राइट में शिफ्ट करने के लिए हमें लेफ्ट में कुछ जोड़ना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे क्या किया, लेफ्ट में जोड़ा, पर जब हमने लेफ्ट में जोड़ा तो इसमें एक और काम होगा कि लेफ्ट में जैसे हमने जोड़ा तो राइट वाली साइड से दो लोग यहाँ पे निकल जाएंगे। ठीक है, क्योंकि इधर की लिमिट हमारी बाउंड होती है, इधर हमारे जो नंबर हैं उनकी एक लिमिट होती है, यानी इस लिमिट से आपको उधर नहीं जाना होता। इधर आप चाहे कितने भी बढ़ा लो उससे कोई डिफरेंट नहीं होता, बट आपको राइट साइड में जो है आपको ऐड करने की परमिशन नहीं होती। तो जैसे ही आपने इधर से दो ऐड किए तो वो इधर से आपके दो निकल गए। ठीक है, पिछले वाले में ये नहीं हुआ था, क्योंकि पिछले वाले में जब हमने दो इधर ऐड किए तो वो इधर को मूव हो गए। तो लेफ्ट साइड में तो हम जितने जीरो ऐड कर लें उसमें कोई डिफरेंट हमें नहीं पड़ने वाला। अगर हम बाइनरी में पढ़ रहे हैं तो बाइनरी में हम लेफ्ट साइड में कितने भी जीरो ऐड कर लें उससे हमारा कोई डिफरेंट नहीं होता, पर अगर राइट साइड में अगर हमारी वैल्यू बढ़ रही है तो उससे हमें डिफरेंट होता है। इस वजह से राइट में से इसमें दो वैल्यू निकल जाएंगी। तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, ये वाला बाइनरी नंबर आ गया। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे टू की पावर वन से मल्टीप्लाई होगी और यहाँ पे आ जाएगा टू आंसर। तो यहाँ पे हमें जो आउटपुट देखने को मिलेगा वो होगा टू। और सबसे आपके जो यहाँ पे है आपके सारे ऑपरेटर कंप्लीट हो गए हैं, सात टाइप के ऑपरेटर थे, सातों कंप्लीट हो गए हैं। और सबसे जो कॉम्प्लिकेटेड हैं वो यही हैं बिटवाइज ऑपरेटर, और एग्ज़ाम में भी यही पूछे जाते हैं क्योंकि ये कैलकुलेशन टाइप के ऑपरेटर होते हैं। इनके लिए आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती है। पहले आप बाइनरी में कन्वर्ट करोगे, उसके बाद दोनों को टेबल के अकॉर्डिंग सॉल्व करोगे, जैसे एंड वाली टेबल हो गई, और वाली टेबल हो गई, एक्स और की टेबल हो गई, उनके अकॉर्डिंग सॉल्व करोगे। फिर आपको जो आउटपुट मिलेगा वो भी बाइनरी में मिलेगा, फिर आपको वापस बाइनरी से डेसिमल में कन्वर्ट करना होगा। तो इतना लंबा प्रोसेस होता है। तो ये आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलते हैं अक्सर, चाहे आपका एमसीक्यू बेस्ड एग्ज़ाम हो चाहे आपका सब्जेक्टिव एग्ज़ाम हो, उसमें आपको ये आपको मैथमेटिक्स प्रॉब्लम की तरह आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो इसको आपको थोड़ा अच्छे से ध्यान देना। बाकी ऑपरेटर आपके सिंपल हैं, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए डेटा टाइप को कवर करेंगे जो कि होगा हमारा लिस्ट। और I hope आपको ये वीडियो समझ में आ रही होंगी। आपको अगर समझ में आने में टाइम लगता है तो आप अपने आप को टाइम देंगे और उसके अकॉर्डिंग आप अपना काम करेंगे। ठीक है, आपने एक दो दिन पढ़ी नहीं और आपको कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आ रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आपको समझ में ही नहीं आएगी, आप उसको थोड़ा टाइम देंगे, रिपीट कर करके आप वीडियोस देखिए। ऑनलाइन कोर्सेज़ का यही फ़ायदा होता है कि आप उसमें जितनी बार चाहें उतनी बार रिपीट करेंगे और हर बार रिपीट करने पर आपको सेम कंटेंट मिलेगा। इतना आपको ऑफलाइन में भी नहीं मिलता, क्योंकि ऑफलाइन में आप टीचर से एक बार पूछो, दो बार पूछो, तो एक दो बार तो वो ढंग से बताएगा, उसके बाद आपने उससे अगर ज़्यादा ही पूछना चाहा तो वो आपको फिर इतने इंटरेस्ट के साथ नहीं बताएगा। बट यहाँ पे आप जितनी भी बार देखोगे आपको सेम ही कंटेंट मिलेगा, सेम ही टाइप से बताया जाएगा, उसी एनर्जी के साथ बताया जाएगा। तो आप इस चीज़ को यूज़ करें और जितनी बार देखने का मन करे उतनी बार देखें और आप अपना जो है कॉन्सेप्ट क्लियर करें। जब तक आपका एक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता तब तक आप आगे ना बढ़ें। ये नहीं कि आपको जल्दी जल्दी सीखना है, टाइम कम है तो आप क्या कर रहे हो, एक ही एक दिन में दस दस वीडियो देख रहे हो या बारह बारह वीडियो देख रहे हो, तो उस चीज़ को करने से बचें। प्रैक्टिस करें, कॉन्सेप्ट बनाएं और ख़ुद से अपने आप एग्जाम्पल क्रिएट करें, तो आपको लगेगा कि हाँ आप कुछ सीख रहे हो। ठीक है, तो यही हमारी आपसे उम्मीद है। इसके बाद आपको हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। ये वाला चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। Thanks for watching this video.